वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें jansatta.com, bell icon दबाकर पाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशंस।
तेजस्वी के बाद लालू से मिले चिराग पासवान। क्या बिहार की सियासत में बनेगा नया गठबंधन? क्या लालू के खेमे में जाएंगे मोदी के हनुमान? पहले तेजस्वी और फिर लालू यादव। बिहार की राजनीति में चिराग की चहलकदमी सियासी तापमान को बढ़ा रही है। चिराग पासवान बुधवार को पटना में तेजस्वी यादव से मिले और इसके बाद गुरुवार शाम चिराग ने लालू से मुलाकात की। चिराग ने दोनों नेताओं को अपने पिता पूर्व केंद्रीय मंत्री रामविलास पासवान की पुण्यतिथि पर होने वाले कार्यक्रम में आने का न्योता दिया। ये मुलाकात हुई भले ही न्योता देने के बहाने से है, लेकिन इस दौरान इस चर्चा ने भी जोर पकड़ लिया है कि क्या खुद को मोदी का हनुमान बताने वाले चिराग लालू खेमे के साथ किसी नई तैयारी में है। चिराग ने लालू यादव और राबड़ी देवी से आशीर्वाद भी लिया। आरजेडी से हाथ मिलाने के सवाल पर चिराग ने कहा कि अभी राजनीतिक बातें नहीं करूंगा, अभी सिर्फ आशीर्वाद लेने आया हूं। चिराग पासवान ने तेजस्वी से मुलाकात के बाद कहा था, तेजस्वी और उनके परिवार के साथ हमारे लंबे पारिवारिक रिश्ते रहे हैं। तेजस्वी ने भी साफ कह दिया था कि जब पिता लालू यादव चिराग को पार्टी में शामिल होने का ऑफर दे चुके हैं तो मेरी तरफ से कहने के लिए कुछ भी नहीं बचता। यानी चिराग का रुख बेहद नरम है और तेजस्वी ने साफ तौर पर उन्हें आरजेडी में साथ आने का संदेश दे दिया है। चिराग पासवान ने बताया कि वो कई नेताओं को न्योता दे रहे हैं। नीतीश कुमार को लेकर उन्होंने कहा, अभी उनसे वक्त मांगा है, लेकिन अभी उन्होंने मुझे मिलने का वक्त नहीं दिया है। जैसे ही वक्त मिलेगा तो नीतीश कुमार को भी न्योता दिया जाएगा। रामविलास पासवान की पुण्यतिथि का कार्यक्रम 12 सितंबर को पटना में आयोजित किया जाएगा। पासवान का निधन 8 अक्टूबर को हुआ था, लेकिन पारंपरिक कैलेंडर के हिसाब से ये तारीख 12 सितंबर को पड़ रही है। इस कार्यक्रम में राजनीति के तमाम दिग्गज नेताओं के पहुंचने की उम्मीद जताई जा रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से लेकर मोदी कैबिनेट के कई नेताओं को आमंत्रण भेजे जाने की जानकारी मिली है। ऐसी ही और भी खबरों के लिए देखते रहिए Jansatta.com।